आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमसे पूछा गया हाइड्रोजन के वर्णक्रम स्पेक्ट्रम की बात कर रहा है, में कौन सी श्रेणी पराबैंगनी भाग में पाई जाती है। देखो हमारे पास क्या होता है कि ऊर्जा के अलग अलग स्तर होते हैं। जैसे कि हमारे पास क्या है कि एक नाभिक है, नाभिक के चारों ओर क्या है कि एक इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है। यहाँ पर हमारा एक इलेक्ट्रॉन है, ये चक्कर लगा रहा है। तो ये कक्षाएं होती है, जैसे कि अलग अलग कक्षाएं होती है और इनका अलग अलग ऊर्जा स्तर होता है। जैसे कि एन बराबर एक ऊर्जा स्तर हो गया, एन बराबर दो ऊर्जा स्तर हो गया। जैसे जैसे ऊपर जाता है वैसे वैसे ऊर्जा स्तर बढ़ते चला जाता है। तो ऐसे अनंत कक्षाएं हो सकती है हमारी, एन बराबर अनंत। तो इन ऊर्जा स्तर को यहाँ पर दिखा देता हूँ मैं, एन बराबर एक, दो, तीन, चार ऐसे दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये तीन हो गया हमारा, ये चार होगी, पाँच होगी, छः होगी। तो ऐसे करते करते हमारे पास अनंत कक्षाएं होती है। अब जैसे कि मैं कहता हूँ कि हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन था किसी ऊपर वाली कक्षा में था, और ऊपर वाली कक्षा से जब इलेक्ट्रॉन हमारे नीचे वाली कक्षा में आता है तो हो क्या रहा है यहाँ पर देखो, ये वाला ऊर्जा ज़्यादा था, ये वाली हमारी कम है, तो एक तरह से यहाँ पर ऊर्जा मुक्त होगी। और जब ऊर्जा मुक्त हो रही है तो किस प्रकार निकलती है, वो फोटॉन्स के रूप में निकलती है। तो इसको यहाँ पर भी प्रदर्शित करके दिखा देते हैं। हमारा क्या है कि जब एक ऊर्जा स्तर से, मान लिया कि कोई भी ऊर्जा स्तर हमारे पास ऊपर, ठीक है, इससे मैं कहता हूँ कि हमारे पास एन बराबर एक में आ रहा है, फिर हो सकता है ये छठी कक्षा से भी आ सकता है, तो इस प्रकार हमारा ये निकल रहा है, ठीक है, किसी भी कक्षा से आ सकता है। ऊपर से यहाँ पर देखो हमारे पास तीसरी से अगर पहले में आ रहा है तो इस प्रकार संक्रमण हो सकता है। देखो ऐसा जरूरी नहीं है कि पहले में ही यहाँ पर संक्रमण हो, हो सकता है कि यहाँ पर हमारा जो ये है वो दूसरी में भी आ सकते हैं कहीं से भी, ठीक है। तो कोई भी कक्षा से यहाँ पर कोई भी ऊर्जा स्तर से दूसरी में आ सकते हैं। तो इस प्रकार हो गया हमारा। ऐसे ही हमारा क्या हो सकता है, तीसरी बनती है। तो ये क्या हो रहा है यहाँ पर हमारे फोटॉन्स निकल रहे हैं। तो ये फोटॉन्स जब निकलते हैं तो अलग अलग ऊर्जा के निकलते हैं। तो एक तरह से यहाँ पर हमारे जो फोटोन निकलते हैं वो एक विकिरण का निर्माण कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, विकिरण का निर्माण कर रहे हैं। और ये विकिरण हमारी क्या कहलाती है, जैसे हमारी श्रेणी का निर्माण होता है, फिर इसे इसे हम कहते हैं श्रेणी, जो हमारे यहाँ पर बन रही है ये वाली उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न कक्षा स्तर पे जब हमारा इलेक्ट्रॉन आता है तो उससे हमारे फोटोन निकलते हैं, एक विकिरण का निर्माण होता है, ये हमारी श्रेणी कहलाती है। तो इस प्रकार ये श्रेणी हमारी क्या कहलाती है, जैसे प्रथम कक्षा में अगर आए किसी भी कक्षा ऊपर वाले से तो ये लाइमन श्रेणी होती है, लेकिन अगर द्वितीय में आता है तो ये बामर श्रेणी होती है। तो जब यहाँ पर देखो फोटोन निकल रहा है तो फोटोन क्या होता है, एक प्रकार का हमारे पास प्रकाश ही निकल रहा है, विकिरण निकल रहा है। तो अगर विकिरण निकल रहा है तो यहाँ पर हमारे पास होनी क्या चाहिए, उनकी आवृत्ति भी होनी चाहिए, उनका एक रंग भी होना चाहिए। तो वर्णक्रम की बात कर रहा है, ठीक है, हाइड्रोजन के वर्णक्रम की बात कर रहा है। तो अब इनका क्या होता है कि अलग अलग हमारे पास क्या होती है, अलग अलग श्रेणियाँ आ गई। अब लाइमन श्रेणी में क्या होता है कि पराबैंगनी भाग में आती है, ये श्रेणी जो पड़ती है वो किसमें पड़ती है, पराबैंगनी भाग में, क्योंकि इसकी ऊर्जा भी थोड़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि यहाँ पर देखो ऊर्जा स्तर हमारी उच्च से निम्न में आ रही है, इसका मतलब कि हमारा यहाँ पर अंतर ज़्यादा है, तो एक तरह से ज़्यादा ऊर्जा निकल रही है और पराबैंगनी की हमारी ज़्यादा ऊर्जा होती है। अगर बामन की बात बामर की बात करें तो दृश्य प्रकाश के आसपास आती है, ठीक है। तो इस प्रकार हमारे जो श्रेणी आता है वो पराबैंगनी में आता है, कौन सा? लाइमन श्रेणी। तो ये पहली हमारी जो है एन बराबर एक वाली, वो लाइमन श्रेणी है। तो उत्तर भी हमारा यही हो जाएगा, लाइमन श्रेणी की बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।